Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? अब आप देख सकते हैं होली का फेस्टिवल आ रहा है और हमारे घर में पापड़ बनना शुरू भी हो गया है। I hope आपके घर में भी पापड़ बन रहा होगा। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने पापड़ नहीं बनाया है तो इस रेसिपी को मेरे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम आज आलू का टेस्टी और मसालेदार जायके से भरा हुआ पापड़ बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही कुरकुरा बनेगा। और आप इसे चाय के साथ या चावल दाल जो भी आप दोपहर को लंच करें किसी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल टाइम वेस्ट ना करते हुए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और अगर मेरी आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा और हाँ, शेयर ज़रूर करिएगा, और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर अपने घर पे ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, और मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आइए, तो देखिए सबसे पहले हमने तीन किलो आलू ले लिया है, जिसे हमने बॉईल कर लिया है। उसमें से हमने कुछ आलू को हमने छील लिया है। छील करके आप इसे अब ठंडा मत होने दीजिए, आप इसे कद्दूकस ले लीजिए। कद्दूकस से आप आलू को कद्दूकस कर लीजिए। कद्दूकस सबके घर में अवेलेबल होता है। तो इससे क्या होगा कि उसमें जो छोटी-छोटी जो गांठें रहेंगी आलू की वो नहीं रहेंगी। कद्दूकस से आपका बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। जो हम आपका आलू का जो मिक्सचर तैयार करेंगे उससे क्या होगा कि सारे मसाले आलू में अच्छी तरीके से भींग भी जाएंगे और बहुत अच्छा पापड़ तैयार होगा। तो हम तीन किलो आलू का बना रहे हैं, तो देखिए इसी तरीके से बिल्कुल नरम पापड़ बनेंगे और जब वो सूख जाएगा तो उसके बाद से बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा फ्लेवर आएगा उससे। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हम आगे का प्रोसीजर शुरू करते हैं। तो ऐसे ही करते करते हमने सारे आलू को कद्दूकस कर लेना है और कद्दूकस करने के लिए बहुत आराम से हाथ का यूज़ करिएगा, केयरफुली से, और आलू को ठंडा मत होने दीजिएगा। ठंडा होने पे आलू टाइट हो जाएंगे आपके। तो जब आपका आलू गर्म रहे तो बस आपके हाथ में बस उसकी जो हीट है वो आप सह पाएँ, उसी से धीरे-धीरे आप करके कद्दूकस कर लीजिए। और कद्दूकस करने के बाद से उसे आपको ठंडा नहीं करना है कि उसे छोड़ना भी नहीं है। अब हम फटाफट उसमें कुछ मसाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा आपका इंग्रेडिएंट्स नहीं है, दो चार इंग्रेडिएंट्स हैं मसालों के, उनको हम मिलाएंगे। उससे पहले आप देखिए इसे अच्छी तरीके से मैश कर लीजिए। जैसे आप देख रहे हैं हम मैश कर रहे हैं। इसमें अगर आपको एक और हेल्पर की ज़रूरत है तो आप बिल्कुल किसी की हेल्प ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप अकेले भी इसे कर सकते हैं। तो अगर आप इसी तरीके से गूँथ लेंगे आलू को तो वो पूरा अच्छे से आपका जो उसका जो हमने कद्दूकस किया हुआ है, कहीं भी छोटी मोटी थोड़ी गांठें होंगी वो अच्छी तरीके से आपका मिक्स हो जाएगा और वो अच्छी तरीके से सारे मसालों में भी मिल जाएगा। तो देखिए मसाले में हम बहुत ज़्यादा नहीं, आपका नमक यूज़ कर रहे हैं, लाल मिर्च पाउडर है, जीरा पाउडर है, जीरा को हमने भून लिया और पीस लिया है और थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ जो धनिया की पत्ती है और आपका अच्छे तरीके से डो तैयार हो आलू का तो हम थोड़ा मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ करेंगे। बस इतने इंग्रेडिएंट्स के साथ हम आज आलू का पापड़ बनाने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम जो हमने जीरा को भून करके जो पीस लिया है उसे हम पहले डालेंगे, लेकिन हाँ जीरा को अच्छी तरीके से बिल्कुल आप पाउडर मत करिएगा, थोड़ा सा दरदरा फॉर्म में रहने दीजिएगा। और लाल मिर्च पाउडर का आप यूज़ उतना ही करिएगा जितना उस आपको इसमें क्वांटिटी चाहिए, क्योंकि हम लाल मिर्च का पाउडर ज़्यादा यूज़ करेंगे तो पापड़ तीखा होगा तो फिर स्वाद नहीं आएगा उसमें। तो उसके हिसाब से आप अपने हिसाब से ही, ताकि इसे बच्चे भी खा सकें, आप लाल मिर्च का यूज़ उतना ही करिएगा। और नमक है तो नमक मैं आपको स्वाद अनुसार ही बताऊँगी कि अगर आपके घर में डायबिटीज़ पेशेंट है, चाहे बहुत ज़्यादा लोग हैं जो नमक ज़्यादा नहीं खाते हैं, तो आप नमक को अपने स्वाद के अनुसार ही इसमें डालिएगा। हमें जितना नमक का यूज़ है हम उसे उतना ही डालेंगे। अभी हम इसे मैश करने के बाद थोड़ा सा टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के बाद अगर हमें नमक कम लगेगा तो हम थोड़ा सा और मिलाएंगे। और लास्ट में आप धनिया की पत्ती, कोरिएंडर लीफ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो इसका आप यूज़ ज़रूर करिएगा। तो अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मिलाने के बाद अब लास्ट में हम मस्टर्ड ऑयल, मस्टर्ड ऑयल का यूज़ मस्ट है, इसलिए ज़रूरी है करना क्योंकि आपके आलू फिर अच्छी तरीके से बनेंगे नहीं, ये आपके हाथ में चिपक जाएंगे। जहाँ पे आप इसे फ्लैट सरफेस पे, जिस शीट पे आप इसको बिछाएंगे उस पे वो चिपक जाएंगे। तो आलू में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल आपको मिलाना ज़रूरी है ताकि वो अच्छे से आप जहाँ पे भी आलू का पापड़ जिस पे भी आप बनाएंगे तो वो आराम से आसानी से छोड़ दें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको अच्छी तरीके से पहले हम सारे मसालों के साथ मैश कर लेंगे। मैश को आप अच्छे तरीके से करिएगा ताकि कहीं पे भी कुछ आलू के पार्ट्स रह ना जाए ऐसे कि जो अच्छी तरीके से मसाले में ना मिले हों, तो फिर फ्लेवर आपका अच्छा नहीं आएगा। तो आप इसे अच्छी तरीके से पूरा प्रेशर के साथ मिला लीजिए। और अगर आपके हाथ में देखिए थोड़ा सा भी अगर आता है आलू का कुछ टेक्सचर रह गया होगा अगर, तो उसको आप अपने हाथ से ही दबा करके उसको आप मैश कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा मैश हो चुका है। तो अब हम बनाने के प्रोसीजर पे चलते हैं। तो ये रहा, अब आप देख सकते हैं कि आ, हम आलू को, ये पापड़ को तैयार बनाने से पहले शीट पे पहले हम एक अच्छा सा मोटा शीट ले लिए हैं। आप भी ऐसा शीट लीजिएगा जिससे आपके आलू के पापड़ आसानी से उस पर चिपक जाएं और सूखने के बाद छोड़ दें। तो आप हाथ में पहले अच्छा क्वांटिटी में ऑयल लगा लीजिएगा मस्टर्ड, ताकि आलू आपके हाथ में चिपके ना। और बहुत अच्छी तरीके से डो तैयार होने के बाद से आप उसको शीट पे एक एक करके कम से कम पाँच पाँच दस दस के रेशियो में आप बना लीजिए। और एक पतला सा प्लास्टिक लीजिए जो आपका साफ़ सुथरा हो, ट्रांसपेरेंट हो, पतला हो, ज़्यादा मोटा ना हो। उसको आप आलू के ऊपर हल्का सा रख के प्रेस करिए। फिर एक आप फ्लैट सरफेस वाला एक ग्लास ले लीजिए या कोई ऐसा बर्तन ले लीजिए जिससे कि आप चारों तरफ से इक्वली पार्ट में आप उसे दबा सकें। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि जैसा हम इसे दबा रहे हैं तो चारों तरफ का जो आपका मोटाई है वो सारा मोटा जो आपका रहेगा वो एक तरह से बराबर में पतले में हो जाएगा। अगर कहीं पे मोटा पार्ट रह गया तो जब वो तला जाएगा तो वो कच्चा रह जाएगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे सरफेस वाले बर्तन से ही आप इसको प्रेस करिएगा। हाथ से भी हम करते हैं तो कुछ पार्ट्स मोटे रह जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप एक एक करके ऐसे इसको बना लीजिए और प्लास्टिक के शीट को हटा लीजिए। तो आइए हम एक एक करके सारे पापड़ अब इसी तरीके से बना लेते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे सारे पापड़ बन करके तैयार हो गए और ये जितनी आपके आपको पापड़ दिख रहे हैं, ये पूरे तीन किलो आलू का हमने पापड़ बनाया है। और ये देखने में ही क्या, इसकी जब आप इसे बनाएँगे तो इसकी स्मेल आपको बहुत पसंद आएगी और इसका टेस्ट तो उससे ज़्यादा बढ़िया है। तो आप अब देख सकते हैं हमारा सारा पापड़ बन करके तैयार हो चुका है। और धूप भी बहुत तेज़ है, बिल्कुल खड़े नहीं हो पा रहे हैं हम लोग, बहुत ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हमारा पापड़ ये तैयार है तो इसको हम लगभग तीन दिन तक सुखाएँगे। बहुत अच्छे तरीके से सूख जाएगा, तभी ये तलने के बाद से बहुत ही क्रंची क्रंची एकदम बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा क्रंची फ्लेवर आएगा इसका। तो अब देखिए, हम तीन घंटे, ढाई से तीन घंटे के बाद हम आए हैं छत पे। तो देखिए इसकी पहली ऊपर की सतह जो है वो लगभग उसका मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। अभी अच्छी तरीके से नहीं सूखा है, लेकिन उसे पलटना ज़रूरी है। अगर एक ही तरफ से सूखने देंगे तो दूसरे तरफ का नहीं अच्छे से सूख पाएगा। तो हम तीन घंटे के बाद आए हैं तो इसे पलटने के लिए। तो आप एक एक करके इसी तरीके से सारे पापड़ को आप पलट दीजिए और बहुत आराम से, ताकि बीच से वो फटे नहीं। जब फट जाएगा तो फिर तलने के बाद से वो अच्छा नहीं दिखेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एक एक करके हमने सारे पापड़ को पलट दिया। थोड़ा सा ऑयल भी उसमें उसी हिसाब से रखिएगा। देख सकते हैं आप सब, सारे पापड़ हमारे सूख गए।
ये देखिए, कितना बढ़िया पापड़ एकदम सूख गया है, खन खन आ रहा है आवाज़।
ये हमने लगभग तीन दिन तक इसे सुखाया है और ये कितना अच्छा, बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से सूखा है।
देखिए, कितना अच्छा पापड़ बना है,
आपकी इस, आप इसकी आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं,
एकदम खन खन की आवाज़ आ रही है। अब इसे तलेंगे तब हम आपको दिखाते हैं।
बहुत ही अच्छा ये।
तो फ्रेंड्स, अब आ रही है तलने की। तो देखिए, तलने के लिए हम एक्चुअली वो करछी और जो पलटा होता है उसका यूज़ नहीं कर रहे हैं। हम चिमटे का यूज़ करते हैं। इससे क्या होता है ना कि तेल अच्छी तरीके से निकल जाता है पापड़ से और बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज़ होता है। देख सकते हैं आप, हमने बहुत कम लिया है। उसको ज़्यादा आप मत इसे लाल करिएगा वरना ये इसमें से जलने का टेस्ट आने लगेगा। तो आप देख सकते हैं कितना ये क्रिस्पी और क्रंची हुआ है।
देखिए
आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। बहुत ही ये टेस्टी है और इसकी स्मेल जब हमने तल दिया तो बहुत अच्छा इसका स्मेल आ रहा था। सो फ्रेंड्स, ये हमारा होली का आलू का पापड़ तो बन करके तैयार हो चुका है और आई होप आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा।
कितना बढ़िया है।
बहुत सिंपल तरीके से हमने इसे बनाया है।
इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं।
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.